नमस्कार, cgnewsplus24 में आपका स्वागत है। सबकी बात सच के साथ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर।
हरियाणा में हार के बाद दिल्ली में आप और कांग्रेस के गठबंधन का कितना चांस, राघव चड्डा ने बताया। हरियाणा और जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनावों के नतीजे आने के बाद आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन को लेकर चर्चाएं तेज हो गई हैं। इस संदर्भ में आज तक की रिपोर्टर प्रीति चौधरी ने आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद और नेता राघव चड्डा से विशेष बातचीत की। प्रीति चौधरी ने जब हरियाणा और जम्मू कश्मीर चुनावों पर आपके प्रदर्शन के बारे में पूछा तो राघव चड्डा ने कहा, जम्मू और कश्मीर में हमारा प्रदर्शन ऐतिहासिक रहा है। पहली बार हमने यहां एक सीट पर जीत दर्ज की है, जो हमारे लिए बहुत बड़ी नैतिक जीत है। आम आदमी पार्टी के साधारण कार्यकर्ता ने यह जीत हासिल की है और इससे हमारी पार्टी को बड़ा मनोबल मिला है। हालांकि हरियाणा में पार्टी का प्रदर्शन निराशाजनक रहा। राघव ने इसके लिए कांग्रेस के साथ गठबंधन न हो पाने को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि हरियाणा में कांग्रेस और आप के बीच गठबंधन होता तो परिणाम अलग हो सकते थे। हरियाणा की जनता ने बदलाव के पक्ष में मतदान किया, लेकिन बीजेपी के खिलाफ एकजुट लड़ाई न होने से परिणाम हमारे पक्ष में नहीं आए। राघव चड्डा ने खुलकर यह भी कहा कि हरियाणा में चुनाव परिणाम कांग्रेस की हार के रूप में देखे जाने चाहिए, न कि बीजेपी की जीत के रूप में। उन्होंने कहा कि हरियाणा के 61% मतदाता बीजेपी के खिलाफ थे, लेकिन एकजुट विपक्ष की कमी के कारण बीजेपी को जीत हासिल हुई। कांग्रेस एकजुट विपक्ष की कमी के कारण बीजेपी को जीत हासिल हुई। कांग्रेस ने आत्मविश्वास के साथ यह चुनाव अकेले लड़ने का फैसला किया और परिणाम सबके सामने है। मुझे उम्मीद है कि भविष्य में सभी राजनीतिक दल इससे सीख लेंगे। डीएम डीए साहब को पीने के लिए मिली बिसलरी, हजारों नकली बोतलों पर चलाव दिया।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए cgnewsplus24।